इस एपिसोड को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ, ये हमारे सीरीज़ का लास्ट एपिसोड होने वाला है, क्योंकि अभी इसके आगे के एपिसोड रिलीज़ नहीं हुए हैं और जितने हो चुके हैं वो मैं Explain कर चुका हूँ। तो अपन को अब आगे के एपिसोड के लिए वेट करना पड़ेगा। इसका हर हफ्ते में एक आध दो चैप्टर रिलीज़ होता है तो फिर मैं हफ्ते टू हफ्ते डालूंगा वीडियो, रेगुलर नहीं आ पाएंगे क्योंकि क्योंकि आगे के चैप्टर के लिए अपन को हफ्ते भर रुकना पड़ेगा। और अगर आप लोग देखना चाहते हो तो यूट्यूब के ऊपर एक चैनल है, उसका जैसे आप जो लेटेस्ट एपिसोड है ना इस सीरीज़ का वो सर्च करोगे तो आपको टॉप पर ही मिल जाएगा I am not the overlord से, तो उसको आप subscribe करके रख सकते हो, क्योंकि उसी चैनल के ऊपर पहले आएंगे और फिर मैं इसके ऊपर उसका हिंदी एक्सप्लेनेशन करूंगा, क्योंकि बिली बिली कॉमिक के ऊपर तो रिलीज़ होता नहीं मेरे पास जो है, तो उसके पास रिलीज़ होता है तो मैं उससे यहाँ पे लेके पेस्ट कर देता हूँ। तो अगर आप लोग पहले देखना चाहते हो तो उसके चैनल को subscribe कर लेना। और फिर आ जाते हैं अपन अपनी सेकंड सीरीज पेड वाइफ के ऊपर। इसके भी एपिसोड खत्म होने वाले हैं, सिर्फ 10 से 15 एपिसोड इसके कुछ बचे हैं, तो मैं सोच रहा हूँ 3 या 4 दिन में इसके वाले एपिसोड भी फिनिश कर देता हूँ। और फिर अपने पास बचती है एक और सीरीज़ जो कि मैंने अभी हाल ही में डाली थी, इसका नाम demon king and the ex witches है। तो अगर आपने अभी तक इसको देखा नहीं है तो एक बार आप इसको ज़रूर से चेकआउट कर लें, इसके प्लेलिस्ट चैनल में मिल जाएंगी और देख के बताएं कि आ, इस सीरीज़ को मैं कंटिन्यू करूँ, इसके आगे के एपिसोड डालूँ या नहीं। और मैंने इस रिलेटेड एक बोर्ड भी पोस्ट करा है कम्युनिटी के ऊपर, तो आप वहाँ पर जाकर वोट कर सकते हो कि मैं इसे कंटिन्यू रखूँ या नहीं, या फिर इसको हटा के कोई सी न्यू सीरीज़ लाऊं। तो अब बिना वेस्ट करे अपन लोग अपना एपिसोड स्टार्ट करते हैं। ये वाला एपिसोड की स्टार्टिंग वहीं से होती है जहाँ पे लास्ट टाइम एपिसोड एंड हुआ था। वांडा डेमन लॉर्ड से बोल रहा होता है तुम कौन हो, और तभी यहाँ पे दिखाते हैं रियोडो बीच में बोलता है वांडा से, वांडा मैंने कहा था ना ये एक सीक्रेट है। वांडा उससे बोलता है क्या तुम ईमानदार नहीं हो सकते? रियोडो कहता है मैं तुम्हें कोई स्टेटमेंट नहीं दे सकता और यही मेरी सबसे बड़ी ईमानदारी है। और तभी दिखाते हैं वांडा बोलता है हालांकि मुझे वाकई में इतना पूछने की ज़रूरत नहीं है और मुझे पॉलिटिकल में कोई इंटरेस्ट भी नहीं है, और स्पेशली मैं अभी भी बहुत ज़्यादा हैरानी में हूँ, तुमने एक ही टाइम पर तीन तरह के तीन तरह के सिनेस्थेसिया मैजिक के साथ कंपेटेबल हो सकते हो। वांडा आगे कहता है मैं जोर्ड स्किल में आज भी अचीवमेंट हासिल कर सकता हूँ और प्रैक्टिस के अलावा सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि मैं हेवनली और साइकिक सिनेस्थेसिया के साथ कंपेटेबल हो सकता हूँ और कोई एक्स्ट्रा कोई एक्स्ट्रा सिनेस्थेसिया अगर सही तरीके से इस्तेमाल किया जाता है तो इससे आपकी शक्ति बहुत ज़्यादा तेज़ी से बढ़ती है। तो एक तरीके से वो ये बता रहा है कि वो एक साथ दो को कर सकता है। और फिर यहाँ पे मैं बता-, बताते हैं वो आगे बोलता है जो डीमन किंग सेबेस्टियन है वो वो फोर लाइन सिनेस्थेसिया स्किल में माहिर है और दुनिया और दुनिया से पंगा लेने के लिए इतना ही काफ़ी है, इतने में काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है वो। और फिर यहाँ पे दिखाते हैं डीमन लॉर्ड से कहता है बच्चे थ्री लाइन सिनेस्थेसिया के साथ तुम्हारी पोटेंशियल भी छोटी नहीं है। और फिर यहाँ पे दिखाते हैं डीमन लॉर्ड सोच रहा होता है मुझे तो बस उससे वार्निंग मिली है और ये बहुत अच्छा नहीं है। और फिर यहाँ पे दिखाते हैं जो डीमन लॉर्ड है वो वांडा से कहता है क्या तुम मजाक कर रहे हो, मैं तो एक साथ छः तरह के, अ, स्पेल के साथ कंपेटेबल हो सकता हूँ। ये सुनने के बाद वांडा काफ़ी ज़्यादा हैरानी से डीमन लॉर्ड को देख रहा होता है और जो रियोड है वो अपना सर पकड़ लेता है और कहता है बेकार ये सुपीरियर की फीलिंग भी यार। और फिर यहाँ पे हमें वांडा को दिखाते हैं जो कि डीमन लॉर्ड की बात सुन के हंसने लगता है। डीमन लॉर्ड बोलता है, तुम क्यों हंस रहे हो? वांडा कहता है, ये रेडिकुलस है सिनेथेसिया की। सिक्स लाइन में कुछ ऐसे भी स्पेल्स हैं जो एक दूसरे के अपोजिट होते हैं, विपरीत, और इसे किसी की और इसे किसी के शरीर में कैसे कॉन्सेंट्रेट किया जा सकता है। और फिर हमें दिखाते हैं डीमन लॉर्ड कहता है, तुमने कहा ना अभी अभी मैंने तीन तरह के मैजिक का यूज़ करा। वांडा कहता है, करेक्ट। फिर यहाँ पे दिखाते हैं जो डीमन लॉर्ड है वो वांडा से कहता है, ऐसा लगता है कि कला मास्टर वाकई में जानकार है, लेकिन आप इसे भूल रहे हो, इसे याद करो, मैंने इसे भी इस्तेमाल किया था। और फिर यहाँ पे मैं दिखाते हैं वो फ्लेम बैरियर बना देता है रेडियो के आसपास और बताता है मैंने इसका भी यूज़ करा था। और क्या तुमको लगता है कि ये एक मैजिकल एलिमेंट है? दिखाते हैं वांडा उसकी तरफ देखता है और सोचने लगता है क्या ये एक मैजिकल एलिमेंट है, लेकिन ये थोड़ा अजीब लगता है। और फिर वो डीमन लॉर्ड से पूछने लगता है ये क्या है। और फिर दिखाते हैं जो डीमन लॉर्ड है वो बताता है इंसान शायद इस जादू के बारे में ज़्यादा नहीं जानते, ये एक फायर शील्ड है, ये एक पोरगेटरी स्किल है। और फिर यहाँ पे हमें दिखाते हैं डीमन लॉर्ड उसको एक और मैजिक परफॉर्म करके बताता है और वो उसको देख के सोच रहा होता है अरे ये तो स्टार सिस्टम का सनशाइन वाला मैजिक है। और फिर यहाँ पे दिखाते हैं जो डीमन लॉर्ड है वो क्या होता है ये धूप से धूप से ज़्यादा कंफर्टेबल है और आगे बताता है ये लिविंग सिस्टम का मैजिक है और मैंने इसका अभी ज़्यादा स्टडी नहीं किया इसके बारे में, और क्या तुम मुझे सिखा सकते हो, वांडा से पूछता है। और फिर यहाँ पर हमें दिखाते हैं जो वांडा है वो मनी मन कह रहा होता है ये बड़ी बड़ी फेंक रहा है, इसका मैजिक स्ट्रॉन्ग नहीं है। और फिर वो आगे सोचता है लेकिन ये अलग अलग सिनेथेसिया का यूज़ कर सकता है और ये बात मुझे काफ़ी ज़्यादा हैरान कर रही है। इसके पास वो मृत्यु प्रकट कीट माँ है, यानी कि वो इंसेक्ट मदर, इंसेक्ट क्वीन जो डीमन लॉर्ड को हील कर देती है, ग्रीन कलर जैसे दिखती है, और एक क्या कहते हैं सनशाइन वाली रोशनी है जो अभी इसने परफॉर्म की थी डीमन लॉर्ड ने, तो वो दोनों से अपने आप को ठीक कर सकता है, ऐसा वो कह रहा होता है मनी मन में। और वो आगे कहता है ये तो काफ़ी ज़्यादा अनसुना सा लगता है कि ऐसा कोई कर सकता हो। और फिर यहाँ पे दिखाते हैं जो वांडा है वो मुलिन से कहता है मुलिन इसलिए तुमने इसे चुना ना, मुलिन कहता है ऐसे ही समझ लो। और फिर यहाँ पर हमें दिखाते हैं जो डीमन लॉर्ड है वो उससे कहता है मिस्टर वांडा भले ही मेरी तलवारबाजी ख़राब हो लेकिन मुझमें थोड़ा टैलेंट तो हैगा, और अभी अभी हमने बैटल करी थी तो मैं आपकी जो तलवारबाजी है उसकी काफ़ी ज़्यादा प्रशंसा करता हूँ, आपकी स्वॉर्डमैनशिप को काफ़ी एडमायर करता हूँ, और मेरे बारे में ज़रा आप विचार करो, मेरे उस प्रोमिस के बारे में सोचो। और फिर वो आगे बोलता है क्या आप मुझे तलवारबाजी सिखाओगे। और फिर यहाँ पे सीन कट हो जाता है और फिर हमें दिखाया जाता है डायरेक्ट बेडरूम का सीन जहाँ पर कैसेट्रा खड़ी हुई रहती है और बोल रही होती है मेजेस्टी आप वापस आ गए। और फिर यहाँ पर हमें दिखाता है डीमन लॉर्ड जाते से ही बिस्तर में गिर पड़ता है और कह रहा होता है अगर मैं सिर्फ एक इंसान की तरह सो सकता तो। तभी दिखाते हैं कैसेट्रा बोलती है मेरा इल्यूजन मैजिक हर दिन बना रहना चाहिए, नहीं तो आपकी आइडेंटिटी रिवेल हो जाएगी। और फिर यहाँ पे हमें दिखाते हैं जो कैसेट्रा है वो डीमन लॉर्ड मतलब कि डीमन लॉर्ड के थोड़ा पास बढ़ती है। और फिर यहाँ पे दिखाते हैं जो कैसेट्रा है वही अपना मैजिक मार करती है यूज़ फूक मार के। यहाँ पे हमें दिखाया जाता है जो डीमन लॉर्ड है वो कैसेट्रा को ही देख रहा होता है। और फिर यहाँ पर हमें दिखाते हैं डीमन लॉर्ड सोचता है अरे यार ये तो बुरा हुआ। और फिर यहाँ पे हमें दिखाया जाता है जो डीमन लॉर्ड है वो और आगे सोचता है मैंने लंबे टाइम से कैसेट्रा से बात नहीं की है तो शायद आज रात। और तभी यहाँ पे हमें दिखाते हैं जो कैसेट्रा है वो डीमन लॉर्ड से बोलती है क्या आपके पास कोई और ऑर्डर है मेजेस्टी। डीमन लॉर्ड बोलता है नहीं कोई भी नहीं। और फिर यहाँ पे दिखाते हैं जो कैसेट्रा है वो यहाँ से जाने लगती है और कह रही होती है तो ठीक है आप आराम करिए मैं थोड़ा बाहर जाती हूँ।
और फिर यहाँ पर हमें दिखाते हैं जो डेमन लॉर्ड ये देखे काफ़ी ज़्यादा हैरान होता है और बोलता है कैसेट्रा हाल ही में कितनी बदल गई है। फिर वो आगे नीचे साइड देखते हुए सोचा होता है इम्पल्स शांत हो गया। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है बाहर कैसेट्रा को। और जेंडर कैसेट्रा को देख के कैसेट्रा से पूछता है, क्या तुम बाहर जा रही हो? कैसेट्रा बोलती है मेजिस्टी अभी आराम कर रहे हैं और तुम वहाँ पर किस चीज़ में व्यस्त हो? और वो आगे बोलती है, मास्टर ने कहा था कि मैं सबसे अच्छी वॉरियर हूँ तो अपनी ताकत बढ़ाने का टाइम आ गया है। उसके बाद सुन के जो जेंडर है वो भी थोड़ा सोच में पड़ जाता है, ये कैसे सिचुएशन है, कैसे बदल गई है इतनी। और फिर यहाँ पे हमें दिखाते जो जेंडर है वो कहता है, हो ज़रा एक मिनट रुको। कैसेट्रा बोलती है, क्या बात है? और फिर हमें दिखाते हैं जेंडर खुद की तरफ इशारा करते हुए बोलता है, मैंने लंबे टाइम से लड़ाई नहीं की है और क्या तुमको एक पार्टनर की ज़रूरत है? और फिर यहाँ पे हमें दिखाया जाता है वांडा को, जो कि अपने रूम में बैठा हुआ रहता है और चाय की खुशबू सूंघ रहा होता है, चाय पीने वाला होता है कि तभी यहाँ पे हमें दिखाते हैं वांडा को सुन के थोड़ा बहुत ज़्यादा हैरान होता है और बोलता है, अरे पिछवाड़े से लड़ाई की आवाज़ें आ रही हैं, यानी कि बैक यार्ड से। और फिर यहाँ पे हमें दिखाते हैं कैसेट्रा को जो कि हवा में होती है अपने वेपन के साथ और जेंडर के ऊपर अटैक कर रही होती है। ये दोनों यहाँ पर प्रैक्टिस मैच कर रहे हैं। और फिर यहाँ पर हमें दिखाया जाता है जो वांडा है ना वो भी यहीं के चुपके किसी पेड़ के पीछे इन लोगों की तरफ देख रहा होता है और सोचता है अपने स्पिरिचुअल एरिया को कंट्रोल करते हुए ऐसा लगता है कि वो एक दूसरे के खिलाफ ट्रेनिंग ले रहे हैं। और ये लेडी, मैं जानता था कि ये बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, पर मुझे उम्मीद नहीं थी कि ये बच्चा भी इतना ताकतवर होगा और उसका अपेयरेंस और एक्शन कुछ सिमिलर है, जाना पहचाना सा। और फिर वो आगे सोचते हुए कहता है ये दोनों कोई ऑर्डिनरी वॉरियर नहीं लगते। और वो आगे कहता है इन्हें पैसों से खरीदना मुश्किल है। फिर वो आगे मनी मन कहता है और मुलीन अपने साथ उस मिस्टीरियस मैन को भी तो ले आया है, और मिस्टीरियस मैन से मतलब डेमन लॉर्ड से ही है। और फिर वो आगे कहता है मनी मन में आखिर यहाँ पर क्या हो रहा है। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है जो डेमन लॉर्ड है अब वो तलवारबाजी की प्रैक्टिस करने लगा है। और यहाँ पर हमें फर्स्ट दिन दिखाया जाता है डेमन लॉर्ड का जो कि गुजर जाता है। और फिर सेकंड दिन सेकंड दिन दिखाया जाता है जो कि गुजर जाता है। और फिर थर्ड दिन दिखाया जाता है वो भी गुजर जाता है तलवारबाजी की प्रैक्टिस करते हुए तीन दिन। और फिर चौथा दिन दिखाते हैं वांडा और डेमन लॉर्ड आपस में फाइट कर रहे होते हैं और वांडा अभी भी डेमन लॉर्ड के ऊपर भारी रहता है। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है वांडा डेमन लॉर्ड से कह रहा होता है विश्वास नहीं होता, चार दिन हो चुके हैं तुम मेरे खिलाफ ट्रेनिंग कर रहे हो और पाँचवें दिनों में तुम इतने काबिल हो चुके हो कि अब तुम मेरे दस स्ट्रोक तक सह सकते हो। यानी कि अब जो वांडा है उसको डेमन लॉर्ड को नॉक करने के लिए टेन बार स्ट्राइक करनी पड़ती है, तब जाके वो अब मतलब कि नॉक हो रहा है। और फिर यहाँ पे हमें दिखाते हैं वांडा आगे कहता है ऐसा टैलेंट कभी नहीं सुना। और यहीं पे जो ये वाला एपिसोड है वो एंड हो जाता है। अब नेक्स्ट एपिसोड अपन को अगले हफ्ते मिलेगा, एक वीक के लिए वेट करना पड़ेगा एक हफ्ते तक।